आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि किसी भी वाहन की RC को कैसे डाउनलोड किया जाता है। सो अगर आप भी अपने किसी वाहन की RC को download करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से एंड तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो किसी भी वाहन की RC को download करने के दोस्तों दो तरीके हैं। एक आप ब्राउजर से download कर सकते हो और सेकंड मेथड में आप Digilocker App में जाकर वहां से download कर सकते हो। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको ब्राउजर से download करना सिखाऊंगा और उसके बाद Digilocker App से। तो ब्राउजर से download करने के लिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में ब्राउजर को ओपन करना है। क्रोम ब्राउजर आप ओपन कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है एम परिवहन। जैसे ही आप ये सर्च करोगे आपके सामने परिवहन dot G O V dot in की वेबसाइट आ जाएगी। तो इसी को आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद आप यहाँ ऑनलाइन सर्विसेज पर आओगे और यहाँ से व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज को ओपन कर लोगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपको यहाँ से अपना स्टेट चूज करना है। उसके बाद यहाँ से आप अपना आर टी ओ ऑफिस चूज करेंगे, टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के बटन पर क्लिक करो, अगेन आपको यहाँ पर प्रोसीड के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ से आप अपने व्हीकल के रिलेटेड सभी काम कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर दोस्तों डाउनलोड डॉक्यूमेंट में RC को प्रिंट करने का ऑप्शन दिख जाता है। आप यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, चेसिस नंबर डालेंगे, इंजन नंबर डाल के जैसे ही वेरीफाई डिटेल्स पर क्लिक करेंगे then यहाँ से आप अपनी RC को download कर पाओगे। लेकिन उसके पहले दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी RC में अपना मोबाइल नंबर एक बार अपडेट करना होता है। तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर सर्विसेज में आना होगा। उसके बाद आप यहाँ एडिशनल सर्विसेज में आएंगे और यहाँ पर आपको अपडेट मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ यस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अब आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, चेसिस नंबर डालेंगे, इंजन नंबर डालेंगे, रजिस्ट्रेशन डेट डालेंगे और यहाँ पर जिस डेट तक आपका रजिस्ट्रेशन वैलिड है वो डेट आप यहाँ पर डाल दोगे और उसके बाद आपको यहाँ शो डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पर दोस्तों अपनी सभी डिटेल्स को इंटर कर दिया है, vehicle registration number, chassis number, engine number, registration date और यहाँ पर अप टू डेट मतलब जब तक ये रजिस्ट्रेशन वैलिड है वो डेट भी मैंने यहाँ पर डाल दी है। और मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि ये सारी चीज़ें आपको आपकी RC में देखने को मिल जाएंगी। और उसके बाद जैसे ही आप शो डिटेल्स पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना होगा। जो नेम आपके आधार कार्ड पर है आपका वो नेम आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद आपके आधार में जो भी मोबाइल नंबर लगा है वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डालोगे, टर्म्स को एक्सेप्ट करोगे और फिर वेरीफाई के बटन पर क्लिक कर दोगे। तो जैसे ही दोस्तों मैंने यहाँ पर अपनी डिटेल्स को एंटर करने के बाद वेरीफाई के बटन पर क्लिक किया, then उसके बाद यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर और उसके बाद यहाँ पर उसका नेम आ गया जो नेम पड़ा था। और उसके बाद जैसे ही मैं यहाँ अपडेट मोबाइल नंबर पर क्लिक करूंगा उसके बाद यहाँ पर मेरा जो मोबाइल नंबर है वो सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा और इसके बाद अब मैं यहाँ पर अपनी RC Ko download कर सकता हूँ। तो अब डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ डाउनलोड डॉक्यूमेंट पर आएंगे, RC प्रिंट पर आएंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करें उसके बाद आपको यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, चेसिस नंबर डालना है, इंजन नंबर डालना है और वेरीफाई डिटेल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वेरीफाई डिटेल पर क्लिक करोगे उसके बाद आपके इस मोबाइल नंबर में एक ओ टी पी आएगा, तो आप यहाँ जनरेट ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी भेज दिया गया है, वो ओ टी पी अब आप यहाँ पर डालोगे और सबमिट के बटन पर क्लिक करोगे। जैसे ही आप सबमिट के बटन पर क्लिक करोगे then यहाँ पर आपको आपकी RC देखने को मिल जाएगी। जैसी RC आपको आर टी ओ ऑफिस के द्वारा दी जाती है वैसी ही RC आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जिसे आप यहाँ प्रिंट के बटन पर क्लिक करके प्रिंट भी कर सकते हैं। जैसे मुझे इसे पी डी एफ फाइल में डाउनलोड करना है तो मैं यहाँ पर आऊँगा, उसके बाद आपको यहाँ पर सेव एज पी डी एफ को सेलेक्ट करके आपको यहाँ पर सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। Then ये फाइल यहाँ पर पी डी एफ फॉर्मेट में आपके यहाँ पर लैपटॉप या मोबाइल फोन में सेव हो जाएगी। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको ऑनलाइन ब्राउजर से डाउनलोड करना होता है। और अब आते हैं कि आप यहाँ पर Digilocker App से कैसे डाउनलोड करेंगे।
तो Digilocker से RC Ko download करने के लिए आपको प्ले स्टोर से Digilocker App को download कर लेना है। साथ ही इसकी लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। जैसे ही आप इसे डाउनलोड कर लो उसके बाद आपको इसे ओपन करना है। जैसे ही आप इसे ओपन करोगे then आपके सामने ये कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आ जाएगा। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इसमें सबसे पहले आपको अपना एक अकाउंट बनाना होता है, जो कि आप अपने आधार के थ्रू बना सकते हैं। लेकिन मैंने इस पर एक ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि इसमें अकाउंट को कैसे बनाया जाता है और उसके बाद इसे यूज कैसे करते हैं। तो अगर दोस्तों पहले से आपको Digilocker App के बारे में कुछ भी नहीं पता था तो आप हमारी पहले वो वीडियो देख लेना, जिसमें आपको इसके बारे में सारी चीज़ें पता चल जाएंगी कि इसमें यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स इशू कैसे करते हैं, अकाउंट कैसे बनाते हैं और इसका यूज कैसे करते हैं और इसका महत्व क्या है, ताकि आपको इसके बारे में सारी चीज़ें पता चल जाएँ। और उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है कि सिंपली सर्च के बटन पर क्लिक करना है। आप यहाँ सर्च फॉर डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन ऑफ व्हीकल्स में ऑल स्टेट्स को ओपन कर लेना है। और उसके बाद आप यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, अपना चेचिस नंबर डाल के अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पर निकाल सकते हो। और जैसे ही आप यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन और चेचिस नंबर डाल के गेट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करोगे then आपकी जो RC है वो इसमें इशू हो जाएगी। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपकी RC में वही नाम पड़ा होना चाहिए जो कि आपके आधार में है, तभी आपकी RC इशू होगी। और उसके बाद जैसे ही आपकी एक बार RC इशू हो जाएगी वो आपको यहाँ पर इशूड डॉक्यूमेंट्स में दिखाई देने लगेगी, जिसे आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आप उसी के सामने थ्री डॉट पर क्लिक करोगे, उसके बाद यहाँ पर व्यू पी डी एफ पर क्लिक करोगे, उसकी पी डी एफ फाइल आ जाएगी। और यहाँ पर आप डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके उसे पी डी एफ फॉर्मेट में अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड कर पाओगे।
तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप डिजीलॉकर से भी अपनी RC Ko download कर सकते हो, जिसमें आपको सिर्फ अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और चेचिस नंबर डालना होता है और बाकी का झंझट काम नहीं करना होता है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप डिजीलॉकर ऐप से भी अपनी RC Ko download कर सकते हो, जिसका मैंने आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस बता दिया है। साथ ही अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप उसे हमसे इस इंस्टाग्राम आईडी पर बता सकते हैं। आपकी प्रॉब्लम को देखकर मैं उसका आपको सॉल्यूशन बता दूंगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ ही अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप उसे हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।